हेलो दोस्तों, welcome to our channel to box office. बात करने वाले हैं Shershaah, Bhuj the pride of India, bell bottom, इन तीन मूवीज़ को लेकर आप लोग जानते हैं तीनों मूवी ओटीटी प्लस थिएटर में चल रही है। तीनों मूवीज़ को लेकर बात करेंगे। वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक करना और अगर चैनल अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कर लेना Today Box Office चैनल को। आप लोग जानते हैं today box office channel day by day update करते हैं सारे मूवीज़ का, वो साउथ का हो या बॉलीवुड का, सारे मूवीज़ का latest update box office collection सबसे पहले आप लोग को हमारे चैनल में मिल जाएंगे। तो पहले बात करने वाले shershaah को लेकर। इस मूवी का बजट है फिफ्टी करोड़ रुपीस। लीड रोल में आप लोग जानते हैं सिद्धार्थ मल्होत्रा सर है। इस मूवी को आज ओटीटी में एट डेज कंप्लीट कर चुका है और मूवी आज भी अच्छा कलेक्शन किया है ओटीटी प्लेटफॉर्म में। हाँ दोस्तों, आप लोग को बता दूं bell bottom रिलीज होने के बाद ओटीटी प्लेटफॉर्म में थोड़ा सा तो देखने को मिला कि डाउन देखने को मिला, लेकिन फिर भी मूवीज अच्छा कलेक्शन कर रही है। बेल shershaah मूवी अपने एट डेज में ओटीटी प्लेटफॉर्म से कलेक्शन किया है एट करोड़ रुपीज़, जहां पर इस मूवी का टोटल ओटीटी का कलेक्शन है हंड्रेड एंड थर्टीन करोड़ रुपीज़। आप बात करने वाले हैं Bhuj the pride of India को लेकर। इस मूवी का बजट है एट्टी करोड़ रुपीज़। लीड रोल में है अजय देवगन सर, संजय दत्त सर। भुज और bell bottom में तो बहुत ज़्यादा दंग छेड़ने वाली है क्योंकि ये दोनों मूवी ही एक हाइपर मूवी था। भुज मूवी तो बहुत पहले रिलीज़ हुआ, लेकिन फिर भी मूवी के साथ वर्सेस कर रहे हैं सारे लोग bell bottom का। जो भी हो, Bhuj the pride of India अपने सेवन डेज में कंप्लीट कर चुका है और अपने सेवन डेज में इस मूवी ने कलेक्शन किया है ओटीटी प्लेटफॉर्म से टेन करोड़ रुपीस, जहां पर इस मूवी का टोटल ओटीटी का कलेक्शन है हंड्रेड करोड़ रुपीस। ये मूवी सौ करोड़ पार कर लिया है ओटीटी प्लेटफॉर्म में, जो हमें लगता है कि अच्छी कलेक्शन है क्योंकि इस मूवी का रिव्यूज मिक्स रिव्यूज आया, लेकिन फिर भी मूवी सौ करोड़ पार कर लिया है ओटीटी प्लेटफॉर्म में। आप बात करने वाले हैं bell bottom को लेकर। इस मूवी का बजट है hundred and thirty crore rupees. Lead role में है अक्षय कुमार सर। आप लोग जानते हैं अक्षय कुमार सर एक बहुत बड़ा एक्टर है इंडियन इंडस्ट्री का। इस टाइम सर ने इतना बड़ा मूवी रिलीज हुआ और मूवी का जो रिस्पॉन्स है वो बहुत ही अच्छा है, जिसके वजह से हमें लगता है मूवी बहुत पैसा कमा सकता है। अपने फर्स्ट डे में इस मूवी ने इंडिया ग्रोस कलेक्शन किया है नाइन करोड़ रुपीस, ओवरसीज मार्केट से कमा लिया है फोर करोड़ रुपीस, जहां पर इस मूवी का टोटल वर्ल्ड मार्केट का कलेक्शन बताया जा रहा है थर्टीन करोड़ रुपीस। लेकिन हमें लगता है मूवी का कलेक्शन और भी बढ़ सकता है, लेकिन अभी तक अपडेट में यही पता चला है कि मूवी अपने फर्स्ट डे में थर्टीन करोड़ कमाई कर रही है। जो भी हो, आप लोग प्लीज़ कमेंट करके बता देना इन तीन मूवीज़ में बेस्ट मूवी कौन सा है, और अगर आप लोगों ने अभी तक bell bottom को नहीं देखा तो प्लीज़ देख लेना, मूवी अच्छा हुआ है।